नमस्कार, Desh Deshantar में आपका स्वागत है। मैं हूं विशाल दहिया और आज हम बात करेंगे वरिष्ठ नागरिकों के सम्मान और उनकी सुविधाओं के बारे में। देश भर में संचालित हो रहे वृद्धाश्रमों में अव्यवस्थाओं और अनियमितता की शिकायतों पर सुप्रीम कोर्ट ने चिंता जताते हुए सरकार से पूछा है कि सीनियर सिटीजन एक्ट के तहत ओल्ड एज होम्स के मेंटेनेंस को लेकर उनकी क्या योजना है। उच्चतम न्यायालय ने केंद्र सरकार को निर्देश दिया है कि देश के सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों में संचालित हो रहे वृद्धाश्रमों की सारी जानकारी इकट्ठा कर स्टेटस रिपोर्ट बनाए। वृद्धाश्रमों के संचालन और उनके मानकों को लेकर समय समय पर दिशा निर्देश जारी किए गए हैं, लेकिन कई बार ये बात सामने आई है कि वृद्धाश्रमों में नियमों का ठीक तरह से पालन नहीं किया जाता। इस समय भारत में करीब 10.5 करोड़ बुजुर्ग व्यक्ति हैं और 2050 तक इनकी संख्या बढ़कर 32.4 करोड़ तक पहुंच जाएगी। विश्व भर में 2050 तक हर पांचवा व्यक्ति बुजुर्ग होगा और भारत सहित चौंसठ ऐसे देश होंगे जहां 30 प्रतिशत आबादी 60 वर्ष से अधिक की उम्र की होगी। तो वरिष्ठ नागरिकों के लिए हमारे देश में क्या नीतियां हैं और तेजी से बदलती हुई सामाजिक और आर्थिक परिस्थितियों में बुजुर्गों के हितों की सुरक्षा कैसे की जा सकती है, इस मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ कुछ वरिष्ठ मेहमान हैं। आइए उनसे आपका तारुफ कराते हैं। सबसे पहले हमारे साथ हैं पीयूष सिंह, सुप्रीम कोर्ट से वकील हैं। हमारे साथ अनुपमा दत्ता हैं, हेड एडवोकेसी हैं हेल्पेज इंडिया की, आ, और बहुत सारा काम इन्होंने इस मुद्दे पर किया है। इसके अलावा हमारे साथ स्काइप पर जुड़ रहे हैं सौम्यजीत रॉय, को चेयर हैं सीआईआई की एक टास्क फोर्स है सीनियर केयर के लिए, यानी कि सीनियर सिटीजन्स की जो केयर की जा सकती है। और हमारे साथ डॉक्टर विनोद अग्रवाल, पूर्व सचिव सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय के भी आपसे थोड़ी देर बाद जुड़ेंगे। तो शुरुआत पहले आपसे करते हैं पीयूष, जानने की कोशिश करेंगे कि आज जो, जो सुप्रीम कोर्ट का जो जिसे कहा जाए ऑब्जर्वेशन जो आई है, उसके पीछे का क्या घटनाक्रम है, क्योंकि इस तरह की ऑब्जर्वेशन ऐसा नहीं है कि पहली बार आई है। इससे पहले भी कई बार कोर्ट ने कहा है कि जो वृद्धाश्रम है या जो ओल्ड एज होम्स हैं उनमें जिस तरह से काम हो रहा है या वहाँ रखरखाव जिस तरह से हो रहा है उसकी एक एक जिसे कहा जाए कि उसकी रेगुलर जांच होनी चाहिए।
जी जी विशाल, ये जो ऑर्डर आया है सुप्रीम कोर्ट का, ये एक जनहित याचिका जो एक्स लॉ मिनिस्टर हैं श्री अश्विनी कुमार जी, उनकी जनहित याचिका पे ऑर्डर हुआ है। अश्विनी कुमार जी ने में इसने वृद्धाश्रम जो ओल्ड एज होम है वो एक इशू था, उसके अलावा कई और इशू थे with respect to senior citizen और ओल्ड एज के जो लोग हैं, वृद्ध वृद्ध लोगों के लिए क्या प्रावधान है हमारे कानून के अंदर और किस तरह से वो प्रावधान पूरे नहीं है, मतलब वो उन पे और क्या काम किया जा सकता है, इसलिए जनहित याचिका पेंडिंग थी सुप्रीम कोर्ट में। इसके अंदर तीन मुख्य चीज़ें सुप्रीम कोर्ट के सामने रखी गई थी। एक था कि मेंटेनेंस, एक कानून है maintenance and welfare of senior citizens and parents act 2007, उसके तहत जो याचिकाकर्ता का कहना था कि सुप्रीम कोर्ट में Central Government ने या स्टेट गवर्नमेंट ने अब तक कोई इसमें कार्य अपने कोई स्टेप्स नहीं लिए हैं उस एक्ट को एक फ्रूटफुल एक्ट बनाने के चक्कर में। तो मेरा ये मानना है सुप्रीम कोर्ट ने इसमें दो चीज़ें कही हैं। पहला कहा है कि जो मेंटेनेंस तय करना, एक Pension तय करना सीनियर सिटीजन्स के लिए, उसमें Central Government से जवाब मांगा गया था, जिसमें Central Government ने कहा कि एक स्कीम के तहत हम एक दो सौ रुपये साठ साल से अस्सी साल के लोग जो सीनियर सिटीजन हैं उनके लिए दो सौ रुपये प्रति माह की हम Pension देंगे और अस्सी साल से जो बुजुर्ग हैं उनको हम पाँच सौ रुपये प्रति माह की Pension देंगे। जिसे सुप्रीम कोर्ट ने और याचिकाकर्ता ने दोनों ने कहा कि ये आज के हिसाब से आप देखा जाए तो ये बहुत छोटा एक अमाउंट है और इसको कम से कम हम उन्होंने जो मांगा कि मिनिमम वेजेस से फिफ्टी परसेंट हो, जो कि पंद्रह हज़ार से बीस हज़ार रुपये मिनिमम एक ओल्ड एज सिटीज़न को सरकार के सरकार दे।
जी।
दूसरी चीज़ जो कहा गई थी वृद्धाश्रम के लिए, कानून के अंदर maintenance and welfare of senior citizen and parents act के अंदर सरकार को, हर स्टेट गवर्नमेंट को हर एक ज़िले के अंदर एक ओल्ड एज बनाना है, लेकिन कानून के तहत वो वर्ड जो यूज़ किया गया है वो उसमें आवश्यक नहीं है। मतलब जो शब्द है विच इज़ मे, शैल की जगह मे शब्द का प्रावधान यूज़ किया गया है।
जी।
तो जिसके तहत सुप्रीम कोर्ट ने कहा, एक पूरी डिटेल लिस्ट मांगी है केंद्रीय सरकार से कि वो हर स्टेट गवर्नमेंट से सारा डेटाबेस मंगवाए कि हिंदुस्तान के अंदर कितने जिलों के अंदर कितने ओल्ड age home है।
जी। आ, आ, अनुपमा जी, आ, आपसे जानना चाहेंगे क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने अभी डेटा मांगा है और जिस तरह से पीयूष जी बता रहे थे कि आ, जिस तरह से कानून में में शब्द का इस्तेमाल किया गया है तो वो ज़रूरी नहीं है और ये जानकारी तभी आ, मिल पाएगी जब आ, सरकार जो है एक कंसोलिडेटेड डेटा कोर्ट के सामने प्रस्तुत करती है। लेकिन आपने बहुत सारा काम किया है, हेल्पेज इंडिया की एक संस्था है जो कि लगी इस, इस क्षेत्र में काम करती रही है। जो वृद्धाश्रम हैं भी उनमें जिस तरह से रखरखाव की व्यवस्था है, क्या वो ज़्यादातर वृद्धाश्रमों में मानक जो तय किए गए हैं उनके आधार पर है या उनसे कम है कहीं, और है तो ऐसे वृद्धाश्रमों की संख्या क्या एवरेज से ज़्यादा है?
ऐसा है कि इसमें दो तीन बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दे हैं। जैसे पहली बात मैं कहूँ कि यहाँ पे कोई there is no law regulating the old age home. जैसे आप स्कूल बनाते हैं तो एक रेगुलेटरी एक्ट होता है जिसके तहत आपको पता चलता है कि कितने बच्चों पे कितनी टीचर होंगी, कितना प्लेग्राउंड होगा, क्या होगा। लेकिन ओल्ड एज होम्स किसी भी लॉ के अंडर नहीं बन रहे हैं, दे आर जस्ट मशरूमिंग। जिसकी मर्जी आई उसने बना लिया, और ये सोच के कि हाँ ओल्ड age home को बनाने में क्या रॉकेट साइंस है, लेकिन ऐसा नहीं है। और ये मशरूमिंग दो सेक्टर्स में हुई है। एक तो ये जो बहुत ही पुअर वाला जो तबका है, जो डेस्टिट्यूट थे, तो चैरिटेबल होम्स आप जनरली अगर इंडिया में देखेंगे लिस्ट, तो चैरिटेबल होम्स बहुत सारे हैं, लेकिन उनमें हो सकता है भावना अच्छी हो, लेकिन उसमें स्टैंडर्ड क्या है हमें नहीं पता, क्योंकि कोई ऐसी कोई कंसोलिडेटेड रिपोर्ट या ऐसी कोई सर्वे या ऐसी कोई रेगुलेशन तो है नहीं, तो सरकार किस बेसिस पे जाके उसको चेक करेगी।
हम्म।
Government officer will have to have some basis to check it, और तो ऐसा कुछ नहीं है। और सेल्फ सर्वे अगर होगा तो वो कितना अच्छा होगा हम नहीं कह सकते। तो ये एक तरफ है। और दूसरा तरफ जो नए तरफ से अब जो, क्योंकि middle class older people are also getting left out by the family, उनकी केयर नहीं हो पाती या बच्चे बाहर चले जाते हैं, यहाँ नहीं रहते, तो उनको भी एक केयर की ज़रूरत रहती है, ओल्ड एज होम में जाते हैं। तो वो एक जो पे एंड स्टे जिसे हम कहते हैं, या हम जैसे ओल्ड एज रिजॉर्ट कहते हैं या रिटायरमेंट रिजॉर्ट्स कहते हैं, तो वो भी बहुत सारे आप आपको बहुत सारे बड़े शहरों में मिलेंगे।
हम्म। वो कॉन्सेप्ट बड़ा प्रचलित है आजकल।
जी जी जी, तो उसमें भी कोई रेगुलेशन तो उसमें भी नहीं है। It's between you and the builder, it's between you and the service provider. अब अगर आपके अधिकारों का हनन हुआ, अगर आपको किसी ने कहा कि हम आपको ये वे फला फला Facility प्रोवाइड करेंगे, नहीं की, तो आपको कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाना पड़ेगा, रेगुलर लॉ में जाके आप, तो you can very well understand कि कितना मुश्किल होगा किसी भी सीनियर सिटीज़न को to go to a consumer forum और to go anywhere else to get redress. तो इसीलिए it's completely unregulated sector. तो ये सबसे बड़ी समस्या है यहाँ पे।
जी, डॉक्टर विनोद अग्रवाल आ, से को लेकर आते हैं। अग्रवाल जी, जो इस वक्त अनुपमा दत्ता जी ने जो कहा, खासतौर पे वो अगर उस सवाल पर मैं आपका ध्यान खींचूं कि जो रेगुलेशन है उसकी शायद कमी है खासतौर पे, तो सरकार की तरफ से किस तरह से किन मानकों पर सरकार शायद अगर रेगुलेट करना चाहे तो वो कर पा रही है, या वो कौन से मानक हैं जिनसे ये तय कर पा रही है कि किस तरह के वृद्धाश्रम होने चाहिए और वहां किस तरह की सुविधा होनी चाहिए?
मुझे इस चर्चा में सम्मिलित करने के लिए मैं धन्यवाद देता हूं। और फिर जो अनुपमा जी ने कहा उस पर मेरा ये बात कहना है कि लगभग इस देश में आज 10 करोड़ से ज्यादा ओल्ड एज के बाद के लोग हैं, मतलब जो 60 साल से ऊपर हैं। महिला और पुरुष दोनों में 0.25% का डिफरेंस है। महिलाओं की संख्या थोड़ी सी ज्यादा है पुरुषों से, और ये संख्या 2026 में लगभग 12% हो जाएगी। तो एक बात हम सबको समझना है कि कंट्री के पास क्या रिसोर्सेज हैं और उसमें से क्या रिसोर्सेज ओल्डर पर्सन्स के लिए सरकार अभी तक दे पाई है। फिर दूसरी बात ये समझने की ये कंकरेंट सब्जेक्ट है जिस पर राज्य सरकारों और भारत सरकार को दोनों को साथ साथ मिलकर काम करना है।
जी।
अभी भारत सरकार और राज्य सरकार मिलकर ये एक नीति पूरी तरह से नहीं बना पाए कि हर जिले में कम से कम एक ओल्ड age home हो ही, और जिसमें कितने लोग रखे जा रहे हैं की व्यवस्था की जाए, ये भी अभी तक सुनिश्चित नहीं हुआ। मैं 5-6 राज्यों की जानकारी आपको दूंगा। झारखंड में राज्य सरकार लगभग 25 जिलों का राज्य है, जिसमें 25-25 लोगों के दस जिलों में ओल्ड एज होम मेंटेन कर रही है। उसमें भी कई बार मुझे जब मैंने वहां जाकर देखा तो मालूम पड़ा कि पूरा पैसा जितना चाहिए उतना मिलता नहीं है, तो या तो एनजीओ कुछ अपने पास से प्रोवाइड करते हैं और कुछ कहते हैं कि आ, हम जितना मिल पाएगा उतना ही देंगे। तो इस प्रकार की समस्याएं बड़े शहरों में जो झारखंड के हैं वहां चल रहे हैं। मैंने गुजरात में देखा कि वहां पर जो ओल्ड एज होम अभी चल रहे हैं अधिकतर उसमें प्राइवेट सेक्टर के हैं।
जी।
अनुपमा जी ने जो बात कही थी लगभग वो काफी हद तक सही है। वो किसी पर्टिकुलर जाति विशेष, धर्म विशेष से संबंधित है और कुछ उसमें से जो कितनी फीस ली जाएगी वो भी क्लियर नहीं है। वो संस्थाएं प्राइवेटली ये सब काम कर रही हैं, वो सरकार से बहुत ज्यादा रेगुलेशन इस पे कुछ अभी तक हुआ नहीं है। जो सरकारी आंकड़े हैं वो भी ये बताते हैं कि लगभग इस पर जो बजट है अभी 50 करोड़ के कम ही है और लगभग चालीस हजार लोगों को वर्ष 2017 16-17 में लाभ पहुंचाया जा सका है ओल्ड एज पर्सन के, जबकि जन, इनकी संख्या 10, 10 करोड़ से अधिक है।
हम्म
तो आप समझ सकते हैं कि सरकार की जो पॉलिसी है वो अभी नीति के स्तर पर ही अधिकतर है।
जी।
इसका इम्प्लीमेंटेशन अगर हम कहें कि ग्रास रूट पर जाकर हो गया है तो वो काफी कम है। अभी इसमें जब तक इसके बजट्स बढ़कर 300-400 करोड़ भारत सरकार के ना हो और राज्य सरकार भी कम से कम 1000 करोड़ मिलकर खर्च नहीं करें, 1500 करोड़ रुपए से बजट में कम में क्या लिटरली इसमें काम होगा।
जी।
आ, एक एक ओल्ड एज होम भी अगर आ, हर जिले में चलाया जाता है पॉपुलेशन को देखते हुए, क्योंकि इस कंट्री में एक जिले की पॉपुलेशन 30 लाख 40 लाख भी है, कहीं 2 लाख भी, तो अगर एवरेज हम मानकर चले कि 10 लाख पॉपुलेशन में 10 परसेंट लोग ओल्ड ओल्डर पर्सन हैं, तो एक लाख लोगों में से अगर 100 आदमी के लिए भी अगर एक ओल्ड एज होम एक चलाया जाता है, सो जो जीरो वन परसेंट हो, zero point zero one percent है, तो उसके लिए भी संसाधन बहुत अधिक संसाधन चाहिए जैसी एनजीओ सेक्टर की डिमांड है।
जी। जी। हम्म जी बिल्कुल। अब ये इंफ्रास्ट्रक्चर इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की बात है डॉक्टर अग्रवाल, मैं आपको यहाँ रोकना चाहूंगा।
तो।
अभी सौम्यजीत रॉय को लेकर आते हैं। सौम्यजीत, आपने सुना हमारे तीनों पैनलिस्ट को, और एक जो चीज सामने उभर कर आ रही है वो ये कि शायद एक जैसे कहा जाए एक एक, एक नई पॉलिसी या नीति की भी जरूरत है ही जरूर, लेकिन इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने की उससे ज्यादा बड़ी जरूरत है, और फंड्स क्रंच जैसे कहा जाए कि जो रिसोर्सेज हैं वो ज्यादा डेडिकेट करने की जरूरत है।
बिल्कुल सही कहा आपने। सबसे पहले तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि हमारे देश में एज अ कल्चर हम लोग सीनियर सिटीजन्स और सीनियर एज अ फिलोसॉफी से मेरे हिसाब से हम लोग काफ़ी हद तक ब्लाइंड है। अक्रॉस द वर्ल्ड इतनी बड़ी आबादी है जिससे कि आप सोच सकते हैं कि मेक्सिको की पूरी आबादी जितनी होती है हमारी सीनियर आबादी है, लेकिन हमारे पास senior citizen related policies are still not in place. और ये मैं इस तरह के नेगेटिव नहीं बोलना चाहता हूँ कि ये not in place. I think ये हमारे देश में आज के दिन में सबसे बड़ी अपॉर्चुनिटी है। और विद द करंट सर्कमस्टेंसेस जो पॉलिटिकल डिस्कशंस वगैरह चल रही हैं, uh, ये तो एक तरह से बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी है कि 10% से 12% जो प्रतिशत हमारी आबादी है वो एकजुट होके सीनियर्स के लिए अगर uh, कोई पॉलिसी बनाई जाए तो this is one demographic segment जो uh, सरकार को इमीडिएटली सपोर्ट करेगी। आपने इंफ्रास्ट्रक्चर की बात की, मेरे हिसाब से जो हेल्थ केयर इंडस्ट्री 15 साल पहले थी उस टाइम पे हेल्थ केयर इंडस्ट्री या एजुकेशन इंडस्ट्री में बहुत ज्यादा ये बात उठी थी कि कैसे इंफ्रास्ट्रक्चर बनेगी, क्योंकि पब्लिक प्राइवेट पार्टिसिपेशन से ही ये हो सकती है। सी आई आई टास्क फोर्स में जिसमें मैं को चेयर हूँ, इसमें हम लोगों ने इस पर बहुत सारी कोलैबोरेटिव काम किया, जिससे हमें पता है कि आज के दिन में private corporate side as well as developer side, हम डेवलपर साइड में ये नहीं कह रहे कि जो बना रहे हैं, there are hospitals which are making senior living facilities. Max India इतनी बड़ी ग्रुप है, मैक्स इंडिया हॉस्पिटल्स में उनके अंतारा सीनियर लिविंग Facility बन रही है, और भी इस तरह से बहुत सारी फैसिलिटीज है जो रियल एस्टेट डेवलपर्स नहीं बना रहे हैं और भी लोग बना रहे हैं, और वो इस सेक्टर में घुसना चाहते हैं क्योंकि वो लोग की समाज सेवा करना चाहते हैं।
जी जी।
एट द सेम टाइम ये एक इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोविजन ही हमारे देश को चाहिए, क्योंकि सीनियर्स हर दिन अखबार में हम देखते हैं किस तरह से you know unsafe situations होती हैं, फाइनेंशियल इश्यूज आती हैं, लोग उनको ठग जाते हैं।
जी जी।
तो फैसिलिटीज अगर ठीक से बनाया जाए तो हर एक के लिए फायदेमंद है।
तो मतलब प्राइवेट प्राइवेट सेक्टर का अगर सहयोग लिया जाए और उनकी सहभागिता और बड़े स्तर पर हो तो शायद ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर क्रंच है और जो रिसोर्स क्रंच है शायद उसका सोल्यूशन ढूंढा जा, जा सकता है। लेकिन अनुपमा जी, एक जो हम आंकड़ों की बात कर रहे थे और हम कह रहे हैं कि जैसे डॉक्टर अग्रवाल ने भी बताया और प्रोग्राम के शुरुआत में मैंने भी बताया कि लगभग 10.5 करोड़ इस वक्त वरिष्ठ नागरिक हैं देश में। उनमें से एक बहुत महत्वपूर्ण पहलू यह है कि उनमें से लगभग 70% ग्रामीण इलाकों में है। तो वो जो पहलू है उस पहलू को जरूर आ, बहुत अलग से देखना होगा, क्योंकि ये जो इंफ्रास्ट्रक्चर की हम जो बात कर रहे हैं और सौम्यजीत जो कह रहे थे या डॉक्टर अग्रवाल भी जो बता रहे थे, आप शुरुआत में जिस तरह से बता रही थी, ज्यादातर ऐसा लग रहा है कि फोकस अर्बन एरियाज की तरफ, शहरी इलाकों की तरफ ज्यादा है, लेकिन वरिष्ठ नागरिकों की संख्या 70% ग्रामीण इलाकों में होना, तो आपको लगता है उधर भी ज्यादा ध्यान देने की जरूरत है?
बिल्कुल ज़रूरत है, क्योंकि हम हमारी संस्था जो है वो गरीबी रेखा के जो नीचे लोग रहते हैं उनके साथ ज़्यादातर जुड़ी रहती है, उनका ही उनके ही इश्यूज़ को ज़्यादा उठाती है। तो हमारा एक्सपीरियंस ये है कि आप जहाँ जहाँ देखेंगे कि आउट माइग्रेशन रेट बहुत ज़्यादा है जिन स्टेट्स में, लोग रोज़गार के लिए दूसरे शहरों में या बड़े शहरों में आ जाते हैं तो माँ बाप पीछे छूट जाते हैं और वहाँ पे बहुत छोटी छोटी इश्यूज़ होती हैं, बहुत बड़ी बन जाती हैं। अगर एक एल्डरली लेडी को पीछे छोड़ दिया तो वो कैसे पानी भर के लाएंगी, कैसे फायरवुड जुटाएंगी, कैसे खाना बनाएंगी, कैसे खेत में काम करेंगी, बीमार हो जाएंगी तो कौन देखेगा, कौन दवाई लेने जाएगा।
और बीमार हो जाएंगे तो कौन लेके जाएगा?
तो उनकी केयर की बहुत बड़ी इशू रहती है। ठीक है, वहाँ पे कुछ महिलाएं भी पीछे छूट जाती हैं, कुछ बच्चे भी होते हैं, लेकिन वो एक बहुत बड़ा सेगमेंट है और वो मार्केट सेगमेंट नहीं है। It is not a market segment. यहाँ पे सिर्फ केयर की ज़रूरत है, लेकिन वो पैसा नहीं आपको दे सकते। तो जो सौम्यजीत ने कहा कि सी आई आई में सब टास्क फोर्स है, वो एक और तरह का सेगमेंट है। वहाँ पे people have capacity to pay, but these are the people seventy percent and I am I would say कि आप अगर उस सेगमेंट में देखें तो जो महिलाएं हैं, जो वृद्ध महिलाएं, विडोड विमेन, उनकी तो स्थिति किसी से छुपी नहीं है। आप मथुरा में जाइए, आप वाराणसी में जाइए, सुप्रीम कोर्ट का उस पर भी ध्यान आकृष्ट हुआ, उन्होंने उस पर भी कहा, यूपी सरकार को भी कहा, और वहाँ पे भी सिमिलर प्रॉब्लम था।
जी बिल्कुल। तो मतलब ये वो तबका है जिसको ज्यादा मतलब सबसे और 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 पहले ध्यान देने की जरूरत है।
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा, जी जी जी, बहुत अर्जेंट नीड है, क्योंकि वहाँ नीड एक तरह की नीड है और जिसको मेरे हिसाब से सरकार के अलावा कोई नहीं हैंडल कर सकता, क्योंकि स्केल पे।
पीयूष पीयूष, आपने 2007 के कानून की बात की, लेकिन आ, अगर आंकड़ों पे थोड़ी सी नजर डालें तो 2007 का कानून बनने के बाद भी आ, बच्चों द्वारा अपने माता पिताओं को जो वृद्ध हैं, आ, जो बुजुर्ग हो चुके हैं, उनको छोड़ देने या उनकी मदद न करने या उनको आ, अकेले छोड़ देने, इस तरह की जो घटनाएं हैं उनकी संख्या बढ़ी है एक।
जी। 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 जी।
और दूसरा, जिस तरह से अनुपमा जी पहले कह रही थी कि कोई रेगुलेशन नहीं है, कोई रेगुलेटरी नॉर्म नहीं है, तो आपको लगता है ये भी कानूनी तौर पर कमियां हैं जिनको भरने की जरूरत है?
देखिए, बिल्कुल है। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात है जो अनुपम जी ने बहुत अच्छी बात कही कि सरकार के अलावा इस समस्या का कोई और हल नहीं कर सकता है। लेकिन क्या गवर्नमेंट विल है? मैं किसी भी गवर्नमेंट की बात करूं, आज जब सुप्रीम कोर्ट ने इसमें आर्ग्यूमेंट हो रहे थे तो सुप्रीम कोर्ट ने पूछा कि क्या कारण है इस एक्ट को 2007 से अब तक हम पूर्णतः इसको इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए। एक कारण ये बताया गया कि सरकार के पास पैसा ही नहीं है खर्च करने के लिए सीनियर सिटीजन के ऊपर।
जी।
तो सरकार ने कहा कि आपके पास सीनियर सिटीजन के ऊपर खर्च करने के लिए इस बजट से ऊपर कुछ बजट नहीं है।
हम्म।
जब उनसे संख्या मांगी गई कि कितना पैसा आप खर्च करते हैं इस एक्ट के ऊपर या सीनियर सिटीजन के ऊपर, तो उन्होंने कहा कि जीडीपी का 0.04% हम सीनियर सिटीजन के ऊपर या ओल्ड एज के ऊपर हम खर्च करते हैं। जो मैं मानूं एक पर, आप 0.04 इस जिस कुछ, कुछ भी अमाउंट नहीं है। कारण क्या है विशाल जी, हमें समझना पड़ेगा कि हम सोचते हैं कि मार्जिनलाइज्ड ग्रुप हैं जो जी
लेकिन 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 ये पीयूष कंकरेंट लिस्ट में है, जैसे डॉक्टर अग्रवाल बता रहे थे, सिर्फ केंद्र सरकार की जिम्मेदारी नहीं है, राज्य सरकारों की भी उतनी ही जिम्मेदारी है।
जी बिल्कुल सबकी है, लेकिन मैं वही, वही आपको कहा पॉलिटिकल विल, ये लोग वो हैं जो 60 साल के बाद जिनकी ऊर्जा खत्म हो जाती है। अगर यही अगर यूथ होता, किसान होते, तो डेफिनेटली एक, एक वॉइस होती है उनकी। ये लोग वो हैं जिनके बारे में सरकार या जो लोग अब तक अपनी प्रेशर ग्रुप की तरह अपनी आवाज़ अब तक पहुंचा नहीं पाए।
उनके लिए या तो कोई पीआईएल के माध्यम से शोर मचाता है, या मैं जो कहूँ मैडम जैसे कई लोग हैं, कई संस्थाएं हैं जो जुड़ी हुई हैं, इनकी जो आवाज़ है मैं कहूँगा दबी हुई है। दूसरा कारण ये है कि इस एक्ट के बनने के बाद भी ओल्ड एज हिंदुस्तान के अंदर बहुत कम लिटिगेशन देखी गई है ट्राइब्यूनल्स में पहुंचते हुए। एंड में भी सीनियर सिटीजन्स के ऊपर रहता है कि हमारे बच्चे के लिए या ओल्ड एज के ऊपर लिटिगेशन, इस लिटिगेशन प्रोसेस में या कोर्ट के दरवाजे खटखटाने के लिए भी ऊर्जा चाहिए। आप देखेंगे साठ के बाद पैंसठ, सत्तर, अस्सी साल में वो ऊर्जा, वो माध्यम, वो मीन सब खत्म हो जाते हैं।
उसमें समाज में टैबू के तरीके से भी देखा जाता है।
देखा जाता है कि उसके जब बच्चों ने घर से निकाल दिया या आप माने बच्चे वहाँ पे नहीं है, कई लोग ऐसे भी हैं जिनके बच्चे ही नहीं है, तो कानून में ये भी प्रावधान है कि उनके रिश्तेदार उनको मेंटेनेंस देंगे। लेकिन कितने लोग हैं जो अपने रिश्तेदारों के खिलाफ केस डालेंगे कि जी हमें मेंटेनेंस दी जाए, क्योंकि कानून ये कहता है कि अगर उनके बाद उनके रिश्तेदारों को प्रॉपर्टी जा रही है तो वही रिश्तेदार उनकी मेंटेनेंस भी करेंगे, वो उनको अपने साथ रखेंगे भी, ये भी प्रावधान है।
डॉक्टर अग्रवाल, अगर आ, मोटे तौर पर देखें तो ये जो समस्या है इसमें ये निकल के आ रहा है कि सरकार को ज़रूर कुछ करना होगा अंत में, लेकिन सरकार को करने के लिए रिसोर्सेज देनी होंगी, पैसे देने होंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर बिल्ड करनी होगी। और जैसे सौम्यजीत कह रहे थे कि प्राइवेट सेक्टर की मदद ज़रूर ली जा सकती है, लेकिन खासतौर पर जो ग्रामीण इलाके हैं वहां पर तो सरकार को ज़्यादा काम करना होगा। और क्योंकि ये कंकरेंट लिस्ट में है तो आपके हिसाब से किस तरह के समेकित प्रयास किए जा सकते हैं ताकि इसका कोई हल निकाला जा सके?
देखिए, आज देश में अधिकतर काम जब सुप्रीम कोर्ट उसमें बीच में पड़ता है तभी होते हैं। बच्चों के लिए अभी कुछ सुप्रीम कोर्ट ने पिछले दो तीन साल में कदम उठाए तो बच्चों के लिए फंड्स में काफी बढ़ोतरी हुई है। हर जिले में आ, कुछ समितियां बच्चों के लिए बनी है। जब अब सुप्रीम कोर्ट ने अगर इस सब्जेक्ट को उठा लिया है तो सरकार को जरूर कुछ ना कुछ कड़े कदम उठाने होंगे, कुछ फंड बढ़ाने होंगे। लेकिन मेरे हिसाब से जो 2007 का एक्ट है वो काफी है। असली बात है कि सरकार को फंड, राज्य सरकारों और भारत सरकार दोनों को फंड्स में काफी ज्यादा बढ़ोतरी करनी होगी। जो मैंने आपको एक आंकड़ा दिया कि एक लाख लोगों की आबादी पर एक लाख ओल्ड पर्सन के ऊपर कम से कम हमें सौ व्यक्ति का एक ओल्ड age home हर जगह बनाना होगा। मतलब इसके हिसाब से 125 कम से कम देश में हमें बारह हजार पांच सौ लगभग एक, एक लाख लोगों के लिए ओल्ड age homes में जगह बनानी होगी, जिसके लिए काफी राशि चाहिएगी।
जी।
इसमें पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप करें, जैसे करें शुरू में, ये एक एसेंशियल काम है। और मैं समझता हूं कि जब तक ये सोशल जस्टिस डिपार्टमेंट, जिसका मेन काम शेड्यूल कास्ट और बैकवर्ड क्लासेस वेलफेयर है, उसमें ये पार्ट में रहेगा, तब तक ये काम बड़ा मुश्किल रहेगा। सोशल जस्टिस मिनिस्ट्री में डिसेबिलिटी के लिए एक अलहदा डिपार्टमेंट बना, जिनकी संख्या लगभग टू पॉइंट टू परसेंट है। मेरे हिसाब से या तो अगर इसे डिसेबिलिटी डिपार्टमेंट के साथ मिलाकर ओल्ड एज वालों को इलादा उस डिपार्टमेंट में डाल दिया जाए तो इसका काम बढ़ सकता है, या एक इलादा डिपार्टमेंट बनाया जाए, क्योंकि डिसेबिलिटी के फंड्स जब से ये डिपार्टमेंट इलादा बना कम से कम दस गुना बढ़ गए हैं डिसेबिलिटी डिपार्टमेंट के फंड्स 2012 से आज 2018 में मैं जब उस डिपार्टमेंट में ज्वाइंट सेक्रेटरी था।
जी। जी। जी जी डॉक्टर अग्रवाल, हमारे पास समय की कमी है, मैं आपको रोकना चाहूंगा यहां पर। सौम्यजीत, सौम्यजीत, कार्यक्रम समाप्त करने से पहले आपसे पूछना चाहूंगा कि जो आप प्राइवेट पार्टनरशिप की बात कर रहे थे, उस लिहाज से अगर देखें तो खासतौर पे ग्रामीण इलाकों में किस तरह से जो प्राइवेट पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है या जो प्राइवेट एंटिटीज हैं वो किस तरह से अपना योगदान कर सकती हैं, क्योंकि 70% संख्या वो ग्रामीण इलाकों में है वरिष्ठ नागरिकों की।
बिल्कुल बिल्कुल। सो विशाल जी, सबसे बड़ी बात इसमें ये है कि आपने पहले बताई कि हमारे पास फंड नहीं है। ये बात इसमें आंकड़ा मैं आपको देना चाहता हूँ कि पिछले साल के बजट में 9000 करोड़ की सीनियर सिटीजन वेलफेयर फंड की एलोकेशन हो रखी थी, जो Pension फंड के अनएलोकेटेड एक्सपेंसेस है, जिसमें से 300 करोड़ स्पेंड हुई है। ये पैसा ऑलरेडी एलोकेटेड है, जिसमें कि ओल्ड एज इंफ्रास्ट्रक्चर बनाने के लिए, Pension रिलीज करने के लिए ये पैसा ऑलरेडी एलोकेटेड है, the money has not been used.
जी।
तो ये सबसे बड़ी विडंबना है कि इतना बड़ा एक जब ऑलरेडी एलोकेटेड मनी है, why is this money not being used? क्योंकि जो सत्तर परसेंट की आप बात कर रहे हैं वहां पे infrastructure has to be done by government, but at the same time जैसे आप 20 साल पहले अगर आप देखेंगे education, health care, real estate, इन सारे फील्ड्स में कोई प्राइवेट पार्टिसिपेशन का जो करता है उसको 10 परसेंट, पंद्रह परसेंट, कहीं कहीं पच्चीस परसेंट बॉटम पिरामिड के लिए भी बनाने के लिए ये प्रावधान होती है। ये पॉलिसी 20 साल पहले रियल एस्टेट में हुई थी और ये टाइम आ गया है कि एक सेपरेट मिनिस्ट्री बनाया जाए सीनियर सिटीजन के लिए, क्योंकि जो आज के दिन में 10 प्रतिशत सीनियर सिटीजन है, कल को 20 प्रतिशत हो जाएगी।
जी। जी। जी बिल्कुल सौम्यजीत, समय की कमी है, बहुत बहुत धन्यवाद।
एक मैं।
शायद सेपरेट मिनिस्ट्री बनाई जाए या फिर और ज़्यादा फंड्स यानी कि और ज़्यादा पैसा दिया जाए, और सरकार की तरफ से जैसा कि हमारे सभी मेहमान कह रहे थे और प्रयास करने की ज़रूरत है, लेकिन हमें अपने स्तर पर भी किसी तरह से चाहे किसी भी रूप में वो सब समेकित प्रयास करने होंगे कि हमारे समाज में जो वरिष्ठ नागरिक हैं, जो बुजुर्ग हैं, उनकी हम हर संभव मदद कर पाएँ। हम फिर हाजिर होंगे कल किसी दूसरे टॉपिक और कुछ नए मेहमान के साथ। तब तक देखते रहिए Rajya Sabha TV.